हाँ जी दोस्तों, तो कैसे हो आप सभी। सो प्यारे बच्चों, जैसा कि आप सभी प्यारे प्यारे बच्चों का प्री बोर्ड्स एंड उससे कई बड़ा एग्ज़ाम, आपका बोर्ड का एग्ज़ाम अब बहुत ही ज़्यादा पास आ चुका है। एंड सभी बच्चों का एक ड्रीम होता है कि सर मुझे भी 95% से ज़्यादा, मुझे भी 90% से ज़्यादा मार्क्स को स्कोर करना है। ऐसा क्यों? क्योंकि प्यारे बच्चों आपको पता होना चाहिए कि अगर आपका एटलीस्ट 90% या फिर 90% से ज़्यादा अगर आपका मार्क्स आता है तो उस केस में आपको एक मेरिट सर्टिफिकेट दिया जाता है, यानी कि सर्टिफिकेट ऑफ मेरिट दिया जाता है। उसी का साथ साथ प्यारे बच्चों आपको मेडल भी दिया जाता है। तो ये बहुत बड़ा अचीवमेंट होता है बच्चों के लिए, चाहे आप क्लास 10th के बच्चे हो या फिर क्लास 12 के बच्चे हो, तो डेफिनेटली आपके दिमाग में ये वाला बात चल रहा होगा। अगर नहीं चल रहा है तो मैंने आपको बता दिया। अगर आप डेडिकेटेड वीडियो चाहते हैं कि सर मेरिट सर्टिफिकेट क्या होता है तो उसके ऊपर मैं अलग से वीडियो बना दूंगा, बट यस आपको अवार्ड दिया जाता है। तो काफ़ी सारे बच्चे मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ रहे थे कि सर आप जैसा कि बार बार बोल रहे हैं कि आपका क्लास 10th के अंदर मैथ्स एंड साइंस में 99 99 मार्क्स आया था एंड क्लास 10th का जो ओवरऑल आपका, आ, जो आपका मार्क्स था, पहले हमारे टाइम में परसेंटेज नहीं CGPA चलता था, तो 10 CGPA मेरा आया हुआ है और क्लास 12th में 94.8% मार्क्स आया हुआ है। तो सर आपने ऐसा क्या किया था, आपने कैसे पढ़ा था, काफ़ी बच्चे पूछ रहे थे। तो यहाँ पर मैं आपको पर्सनली मैंने क्या किया था अपने टाइम में और आपको अभी क्या करना चाहिए आज के लेटेस्ट पैटर्न के अकॉर्डिंग, वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। सो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और हमारे एफर्ट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि हमें मिलकर 95% प्लस मार्क्स स्कोर करना है। ओके, तो प्यारे बच्चों सबसे पहले जो आपका एक बहुत ही बड़ा मैं आपको पॉइंट देना चाहूँगा वो ये है कि एनसीईआरटी बुक को प्लीज़ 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 इग्नोर मत कीजिएगा। इस टाइम आपके लिए एनसीईआरटी बुक, महाभारत, गीता, कुरान सब कुछ है, तो यानी कि एनसीईआरटी का सारा क्वेश्चन एंड सारा फॉर्मूलाज और आपको चैप्टर को जो, जो आपका चैप्टर में लिखा हुआ रहता है वो सारा कुछ आपको गो थ्रू करना ही करना है। बट क्या सर ये सफिशिएंट होगा? क्या हमें R D Agarwal, R D Sharma जैसे बुक को भी आ, बनाना पड़ेगा? क्या हमें कोई क्वेश्चन बैंक की भी ज़रूरत है? तो प्यारे बच्चों मैं आपको बता दूं कि यस एनसीईआरटी तो एक बहुत ही बेहतरीन बुक है आपके लिए, बट जैसा कि पैटर्न चेंज हो रहा है, कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन आ रहा है, एमसीक्यूज आ रहा है जो कि आपको एनसीईआरटी में सरसन रीजनिंग आ रहा है जो कि आपको एनसीईआरटी में नहीं मिलता है, और ये रियलिटी है। तो सर क्या हमें R S Agarwal, R, R D Sharma करना है? नहीं, बिल्कुल नहीं। R S Agarwal, R D Sharma जैसा बुक तो अभी आपको इस टाइम बिल्कुल भी नहीं करना है। जो बच्चा एकदम स्टार्टिंग से अप्रैल से कर रहा है उन्हीं बच्चों के लिए है। अभी कोई भी नया बच्चा R S Agarwal, R D Sharma को नहीं छुएगा। अगर आपने रिसेंटली स्टार्ट किया है तो प्लीज़ उसको बंद कर दीजिए। ओके, तो सर फिर हम लोग क्या करें? प्यारे बच्चों एन के बाद आपको पास्ट ईयर के क्वेश्चन यानी कि PYQs as well as competency based question आपको प्रैक्टिस करना है। कहाँ से करना है? मैं ऑलरेडी एक सीरीज स्टार्ट कर दिया हूं जिसका लिंक आपको प्लेलिस्ट का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर चैनल पे जाकर भी देखिएगा तो आपको chapter wise PYQs and chapter wise competency based question, case study based question आपको देखने को मिल जाएगा। तो अगर आप एनसीईआरटी प्लस ये सीरीज को फॉलो कर लीजिएगा तो यकीन मानिए 95 मिनिमम आपका परसेंटेज कहीं पर भी नहीं जा रहा है। ओके, और, और अगर आपको कोई बुक से भी प्रैक्टिस करना है तो आगे जाके मैं एक बुक भी आपको सजेस्ट कर दूंगा, ठीक है। तो फिलहाल ये पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट प्यारे बच्चों, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट ध्यान रखिएगा कि अब आपको स्कूल जाने का बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। मैंने भी अपने टाइम में नवंबर तक काफ़ी अच्छा मैं स्कूल गया था, बट दिसंबर से मैं पूरा एब्सेंट करना शुरू कर दिया। एक आध दिन बस स्कूल जाता था। एक मैं आपको रियलिटी बता दूं कि आपका ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर के बाद आपका अटेंडेंस काउंट नहीं होता है, यानी अगर आपका एट्टी परसेंट भी अटेंडेंस है तो भी आप एब्सेंट करना शुरू कर दीजिए। अगर आपका स्कूल अटेंडेंस को लेकर स्ट्रिक्ट नहीं है तो भी आप एब्सेंट करना शुरू कर दीजिए, क्योंकि इस टाइम स्कूल जाना is totally waste of time. Please इस चीज़ को दिमाग में रखिएगा। तो स्कूल नहीं जाना है, घर में रह के आपको पढ़ना है, क्योंकि आपको पता है स्कूल में आने जाने में काफ़ी टाइम लगता है, उतना हमें हमारे पास टाइम अभी नहीं है। उसके बाद कम से कम आपको छः से आठ घंटा मिनिमम डेली पढ़ना ही पढ़ना। अरे आपने छः घंटा डेली नहीं पढ़ा और तो क्या पढ़ा प्यारे बच्चों। इसमें मैं सेल्फ स्टडी को भी काउंट कर रहा हूँ। अगर आपने कोई कोर्स परचेज किया है तो वहाँ से पढ़ लीजिए, यूट्यूब में फ्री कंटेंट काफ़ी है, हमारा चैनल भी आपको प्रोवाइड कर रहा है, वहाँ से पढ़ लीजिए। बट आपको छः से आठ घंटा डेली कम से कम पढ़ना है, नो एक्सक्यूज़, क्योंकि बोर्ड का रिजल्ट आपके पास हमेशा रहता है। फ्यूचर में भी आपके जो आपके अपकमिंग जनरेशन होगा वो पूछेंगे कि आपका कितना मार्क्स आया था बोर्ड में, तो वहां पर आप क्या आंसर दीजिएगा। तो प्यारे बच्चों प्लीज़ बोर्ड्स का रिजल्ट एक ही बार बोर्ड आएगा, वापस कभी भी नहीं आएगा इंटायर लाइफ में, तो ये बात को दिमाग में आप लोग रखिएगा। ओके, नेक्स्ट प्यारे बच्चों, क्लास 10th वाले बच्चे बोल रहे होंगे सर बोर्ड तो हमारा वापस 12th में भी आएगा। अरे प्यारे बच्चों 10th वाला तो नहीं आएगा ना। नेक्स्ट ध्यान रखिएगा कि आपको सारा सब्जेक्ट में टाइम देना है। फॉर एग्जांपल अगर आप क्लास 10th में और, और अगर आपका संस्कृत सब्जेक्ट है, क्लास 12th में फिजिकल एजुकेशन है, कंप्यूटर साइंस वगैरह है, तो उस केस में बच्चे उसको इग्नोर करते हैं। अरे क्यों इग्नोर कर रहे हो, कम टाइम दीजिए, डेली पंद्रह मिनट ही दीजिए, बट दीजिए तो। ये ऐसा सब्जेक्ट है जो थोड़ा सा एफर्ट मांगता है और जो आउटपुट आएगा वो बहुत बेहतरीन आएगा। अरे आपका जो परसेंटेज बनेगा प्यारे बच्चों वो आपका सारा सब्जेक्ट को मिलाकर बनेगा ना। ऐसा थोड़ी है कि आपका संस्कृत काउंट नहीं होगा, ऐसा थोड़ी है कि फिजिकल एजुकेशन काउंट नहीं होगा, बेस्ट ऑफ फाइव लगता है, और अगर आपका ये टॉप फाइव में तब तो और आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो प्लीज़ इस चीज़ को दिमाग में आप लोग रखिएगा, कोई भी सब्जेक्ट को इग्नोर नहीं करना है।
तो अब मैं आगे जाता हूँ प्यारे बच्चों। अब देखिए प्यारे बच्चों, नेक्स्ट है कि आपको राइटिंग प्रैक्टिस भी करना है। ऐसा क्यों? क्योंकि देखिए आपका एग्जाम में ऑब्वियस सी बात है सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी रहेगा, एमसीक्यू तो रहेगा, बट उसके अलावा सब्जेक्टिव क्वेश्चन रहेगा। 20 मार्क्स का एमसीक्यू, बट 60 मार्क्स का अगर 80 मार्क्स का पेपर है तो आपका रहेगा। और क्लास 12th वाले बच्चों के लिए 50 मार्क्स का सब्जेक्टिव क्वेश्चन रहेगा जहाँ पर आपको लिखना पड़ेगा। तो प्यारे बच्चों ऐसा क्वेश्चन में क्या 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 आप, आप राइटिंग प्रैक्टिस क्या इंपॉर्टेंट नहीं है, आप खुद से सोचिए। राइटिंग प्रैक्टिस काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बच्चे क्या करते हैं, बहुत सारे बच्चे ऐसा करते हैं कि प्रैक्टिस ही नहीं करते, बस हाँ हाँ अच्छा ऐसे ऐसे हाँ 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 दिमाग में रट रट हो गया। अरे नहीं, एक दो बार लिखने का तो कोशिश कीजिए, स्पेशली मैथ्स में तो एकदम हर क्वेश्चन को आपको बनाना ही बनाना, ये चीज़ को दिमाग में रखिएगा। और आपको एस एस टी वगैरह में भी अगर आप तैयारी कर रहे हैं, केमिस्ट्री वगैरह में भी, लाइक केमिस्ट्री में रिएक्शन लिखिए, साइंस में रिएक्शन लिखिए। अगर आपका कोई थ्योरेटिकल सब्जेक्ट है लाइक एस एस टी वगैरह, तो उसमें आप लोग की वर्ड्स को, की लाइन्स को आप लोग दिमाग में रखिए और लिखना स्टार्ट कीजिए। एग्जाम में जितना इंपॉर्टेंट आपका आंसर लिखना है सही सही, उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप लोग अपने आंसर को कैसे प्रेजेंट कर रहे हैं। अगर आपने उल्टा सीधा तरीके से प्रेजेंट किया, अगर आपने पैराग्राफ में आंसर को लिखा और वही आंसर उससे भी ख़राब आंसर अगर कोई बच्चा पॉइंट्स में लिख रहा है तो हो सकता है कि उस बच्चे को आपसे ज़्यादा मार्क्स मिल जाए। तो please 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 writing practice भी आपको साथ साथ करते जाना है। नेक्स्ट प्यारे बच्चों मैं आपको बता दूं तो आपको जल्दी उठने का ट्राई करना है। मैं भी अपने टाइम में, मैं रियलिटी बताऊंगा, आपको झूठ नहीं बोलूंगा। मैं भी अपने टाइम में सुबह 5 बजे तो मैक्स टू मैक्स उठ ही जाता था। देखिए देखिए प्यारे बच्चों होता क्या है कि लाइक आपके पास काफ़ी सब्जेक्ट है जो रटने वाला सब्जेक्ट लाइक एसएसटी वगैरह हो गया, जो आपको डिमांड करता है कि आप रटिए कॉन्सेप्ट को। आप कॉन्सेप्ट नहीं होता उसमें कोई समझने लायक, उसमें आपको रटना पड़ता है, डेट्स होता है, ये सब आपको रटना पड़ता है। तो उस मैप वगैरह हो गया, तो ये सब आपको रटना पड़ेगा। तो प्यारे बच्चों यहाँ पर वैसा सब्जेक्ट को आप लोग स्टार्टिंग में सुबह पढ़िए, सुबह आपका दिमाग पूरा फ्रेश रहता है, तो जल्दी उठिए एंड आप लोग रटने वाला चीज़ सुबह कीजिएगा। क्लियर है? Very good. उसके बाद हाई टॉपिक्स के ऊपर मैं एक वीडियो बना दूंगा कि कौन से चैप्टर से, कौन सा सब्जेक्ट से कौन सा हाई वेटेज टॉपिक है, वो भी आप लोग उसको फॉलो कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट प्यारे बच्चों कि ध्यान रखिएगा कि वाइल डूइंग सेल्फ स्टडी और स्टडिंग फ्रॉम यूट्यूब आपको एक मोबाइल में एक फोकस मोड रहता है, इसको ऑन कर दीजिएगा, क्योंकि आजकल डिस्ट्रैक्शन इतना ज़्यादा है। तुरंत इंस्टाग्राम से एक नोटिफिकेशन आया कि रील्स, अरे वाह, तुरंत तुरंत चले गए। तुरंत आपको व्हाट्सएप में आया मैसेज, अरे अच्छा उसका मैसेज है, तब तो फटाफट जो पढ़ रहे थे वो सब खत्म, कोई मतलब नहीं है, सीधा चल गए। अरे नहीं, पहले टॉपिक तो कंप्लीट कीजिए, जो पढ़ रहे थे आखिरकार उसको तो कंप्लीट कीजिए, इतना क्या हड़बड़ी है, क्या पढ़ाई से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपका दोस्त या आपका रील्स? नहीं है प्यारे बच्चों। तो प्लीज़ इस चीज़ को दिमाग में आप लोग रखिएगा। अभी आपका माइंड काफ़ी यंग है और अभी आप काफ़ी जल्दी भी डिस्ट्रैक्ट हो जाइएगा, तो ये चीज़ को दिमाग में रखिएगा, डिस्ट्रैक्शन से बचना है, फोकस मोड ऑन कीजिए, सारा डिस्ट्रैक्शन आपका खत्म हो जाएगा। क्लियर है? प्लीज़ ऐसा फंक्शन इसलिए दिया जाता ताकि हमारे यंग जनरेशन उसको यूज करे और आप लोग को पता ही नहीं रहता, अरे फोकस मोड भी था मेरे मोबाइल में, अरे उप्स, पता ही नहीं चला हमको। प्लीज़ दिमाग में रखिएगा। ये, ये देखिए, ये ना बच्चे, हमें, मुझे पता है मेरे बोलने के बाद भी बच्चे ये वाला चीज़ को नहीं करेंगे, बट अगर आपके घर में प्रॉपर स्टडी टेबल है तो आपको प्लीज़ इस पोजीशन में पढ़ना है। अगर आप झुक के पढ़िएगा तो साइंटिफिकली प्रूफ है कि इसमें बच्चा ज़्यादा देर तक नहीं पढ़ पाता है। इसमें जो बच्चा पढ़ेगा वो ज़्यादा अच्छे से पढ़ेगा और ज़्यादा दिन तक उस चीज़ को जो पढ़ा है बच्चा वो याद रहता है। तो आपको प्रॉपर पोजिशन में 90 डिग्री अपने बैक साइड को क-, करके रखना है। इ-, अगर ऐसा कीजिएगा तो डेफिनेटली आपका इम्पैक्ट काफ़ी जल्दी देखने को मिलेगा और, और अच्छे से आपको समझ में आएगा। प्लीज़ दिमाग में रखिएगा, ओके। उसके बाद प्यारे बच्चों नेक्स्ट कि एक चीज़ और दिमाग में रखिएगा कि आपको सिलेबस कंप्लीट करना है टाइम से, उसके साथ साथ लास्ट में कुछ सैम्पल पेपर भी आपको प्रैक्टिस करना है जो कि मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा और मैं खुद लाइव आकर या फिर रिकॉर्डेड वीडियो के फॉर्म में आपको सैम्पल पेपर भी करवा दूंगा। तो आपको दिमाग में रखना है कि सैम्पल पेपर भी आपको प्रैक्टिस करना है, ओके। तो प्यारे बच्चों ये था हमारा कंप्लीट टिप्स। अगर आप इस चीज़ को दिमाग में रखिएगा, अगर आप पढ़ते रहिएगा अच्छे से तो डेफिनेटली 95 प्लस कहीं नहीं जा रहा है। और मेरा भी यही सब करके 95 प्लस मार्क्स आया था। प्लीज़ जो मैं सीरीज आपके लिए लेके आया हूँ उसको प्लीज़ रिक्वेस्ट करता हूँ फॉलो कीजिए, क्योंकि उसके बाद एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं होगा जो एग्जाम में पूछा जाए उससे बाहर। तो प्लीज़ वो कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन वाला जरूर कीजिएगा। सो यही था दोस्तों हमारा आज का वीडियो। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। कोई कमेंट है तो आप लोग पूछ लीजिएगा, कोई डाउट है तो कमेंट करके पूछ लीजिएगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए। जय हिंद, जय भारत।